फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बिना बटर, बिना घी, बिना मलाई और बिना तेल के ये केक और बिना मिक्सर के। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही यमी बनने वाला है, बहुत ही स्पॉन्जी बनेगा। तो गाइस, घर में रखी हुई चीज़ों से हम एकदम से बनाएँगे कढ़ाई में ये केक। तो चलिए गाइस, करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो hello everyone, welcome back to my channel Kunj ki rasoi. तो चलिए बनाते हैं अपना ये आसान तरीके से केक। केक बनाने के लिए यहाँ पे हमने ले लिया है एक मिक्सिंग बोल। तो यहाँ पे मैं आपको कप के हिसाब से मेज़रमेंट बताऊंगी। तो यहाँ पे एक कप ले लिए हमने चीनी और यहाँ हम ले लेंगे दो कप दूध। और दूध एकदम से गर्मा गर्म होना चाहिए। ये देखिए, तो ये मेरा उबला हुआ दूध है, तो यहाँ दो कप डाल दिया है मैंने। अब इसको चीनी को अच्छे से हम घोल लेंगे। तो ये देखिएगा इसमें इसको अच्छे से घोल लूँगी। तो गर्म दूध से एक फ़ायदा हो जाता है, जो चीनी है ना हमारी बहुत जल्दी से घुल जाती है। तो यहाँ पे हमें मिक्सर की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। तो चलिए मैं इसको अच्छे से चीनी को घोल लेती हूँ। सो गाइस, चीनी बहुत अच्छे से दूध में घुल चुकी है। अब हमने यहाँ पे फाइन सूजी ले ली है दो कप। तो दो कप दूध में हमें दो कप हमें सूजी लेनी है और एक कप लेनी है चीनी। तो ये एकदम परफेक्ट नाप होता है। तो गाइस, अगर आपके पास मोटी सूजी हो ना तो आप इसमें मिक्सी जार का यूज़ कर सकते हैं। तो मिक्सी जार में इसको अच्छे से पीस लेना है, एकदम फाइन कर लेना है सूजी को। तो ये देखिए गाइस, बहुत ही अच्छे से मैं इसको घोल लूँगी, आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो बहुत ही अच्छे से हमारी एकदम से परफेक्ट सूजी घुल चुकी है। तो चलिए अब इसको हम 10 मिनट तक अच्छे के अच्छे से रेस्ट करने के लिए रखते हैं। तो यहाँ पे एक प्लेट ढक दूंगी और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करते हैं। इतने हम करते हैं अपनी दूसरी तैयारी। अब गाइस, हमने यहाँ पे गैस पे रख दिया एक बड़ा भिगोना और भिगोने में हम अपना केक बनाएंगे। तो चलिए अब मैं इसमें एक स्टैंड रख लूँगी। अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो आप कटोरी भी ले सकते हैं, बट मेरे पास स्टैंड है। वैसे ये इजीली से सबके घर में मिल ही जाता है। तो चलिए अब इसको हम पाँच मिनट के लिए ओवर हीट के लिए रखेंगे। तो गाइज़, यहाँ पे मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया था। तो चलिए अब मैं इसको अच्छे से एक प्लेट ले लूँगी और इसको अच्छे से ढक देंगे और इसको पाँच मिनट तक अच्छे से ओवर हीट कर लेंगे। तो चलिए अब करते हैं हम अपनी केक की तैयारी। तो गाइज़, यहाँ पे मैंने केक बनाने के लिए एक बर्तन ले लिया है। बर्तन आप कोई सा भी ले सकते हैं, सिल्वर का भी ले सकते हैं, स्टील का भी ले सकते हैं, बट आप प्लास्टिक का बर्तन बिल्कुल भी मत लेना, नहीं तो वो जल जाएगा। तो चलिए अब मैं इसको अच्छे से घी से ग्रीस कर लूँगी ताकि ये हमारा जो केक है ना इजीली से बाहर निकल जाए बनने के बाद। तो चलिए ये बहुत ही अच्छे से ग्रीस हो चुका है। अब हमारे दस मिनट भी पूरे हो चुके हैं। तो चलिए अब हम सूजी को भी अच्छे से चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमारी जो सूजी है ना बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है और जो दूध ने ना सूजी को बहुत ही अच्छे से सोख लिया है, एकदम से पी लिया है। तो आप देख सकते हैं बहुत अभी थोड़ा सा बैटर ठीक हो रहा है। तो चलिए मैं इसको अच्छे से इस तरीके से चलाऊंगी ना तो ये एक, एकदम से फाइन हो जाएगा, एकदम से बढ़िया बैटर बनके तैयार हो जाएगा। ये देखिए, तो बहुत ही अच्छे से हमारा बैटर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो हमें इस तरीके से ही रखना है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे ले लूँगी एक इनो। तो जी हाँ दोस्तों, आपको बेकिंग सोडा नहीं लेना है ना मीठा सोडा लेना है। यहाँ पे हमने ले लिया है इनो। तो मैं एक पूरा पाउच डाल दूँगी इनो का।
तो इससे ही हमारा जो वो केक है ना बहुत ही स्पॉन्जी बन जाएगा। तो बहुत ही अच्छे से मैंने एक पूरा पैकेट डाल दिया। तो चलिए अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। तो गाइस हमें ना ज़्यादा नहीं फेंटना, आराम आराम से फेंटना है ताकि जो ये झाग है ना इसके झाग ख़त्म ना हो। तो ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे से हमारी सूजी फूल रही है, आप देख सकते हैं। ये देखिए और बहुत ही ज़्यादा फ्लफी बनने वाला है। ये देखिए गाइस, ये आप देख सकते हैं एकदम से मैंने डाला है ना तो कितनी अच्छे से हमारी सूजी देखिए कितने अच्छे से फूल चुका है ये बैटर, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए मैं आराम आराम से इसको चला रही हूँ, एकदम से तेज़ी से इसको फेंटना नहीं है, नहीं तो इसके जो झाग है ना बिल्कुल बेकार हो जाएगा, फिर ये एकदम से स्पॉन्जी नहीं बनेगा। तो चलिए जल्दी से फटाफट, आप देरी ना करके फटाफट से हम ले लेंगे अपना बर्तन जिसमें हम केक बेक करेंगे। तो चलिए जो मैंने ग्रीस करा था ना वो बर्तन ले लेती हूँ और फटाफट से ये जो बैटर है ना इसमें डाल दूँगी। तो आप इसकी कंसल्टेंसी देख सकते हैं गाइस कितनी अच्छी है ना। तो इस तरीके से आपको कंसल्टेंसी रखनी है। तो चलिए अब मैं इसको क्या करूँगी, थोड़ा टैप टैप कर लूँगी। तो अब इसमें हम क्या करेंगे गाइस, थोड़े आप ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पिस्ता और बादाम को अच्छे से कूट लिया था। तो ये देखिए, तो यहाँ मैं पिस्ता बादाम अच्छे से डाल दूँगी, इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप डालो तो इससे सुंदरता भी इसकी बढ़ जाएगी और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो बहुत और हेल्दी बहुत ही ज़्यादा है। तो यहाँ पे मैं बाद बादाम से भी अच्छे से गार्निश कर देती हूँ, ये देखिए। और ये बहुत अच्छा। तो गाइज़ एक बात का ध्यान रखना, मैं ना यहाँ पे इलायची पाउडर डालना भूल गई थी बैटर में, तो मैंने ये बाद में डाला है, आप पहले भी इसको डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें बाद में डाल दिया, तो चलो कोई बात नहीं, आप पहले भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे बहुत ही अच्छे से हमने बादाम सेट कर दिए हैं। तो चलिए अब झटपट से हम चलते हैं अपनी गैस की तरफ। जो हमने भगोना ओवर हीट करने रखा था ना, वो भी ओवर हीट हो चुका है। तो चलिए गाइस इसको हम खोल के देखते हैं। तो गर्म बहुत ज़्यादा हो रहा था। तो ये देखिए गाइस बहुत ही ज़्यादा ओवर हीट हो चुका है। तो चलिए अब हमारा बैटर है ना, इसमें हम रख देते हैं, ये देखिए। और गाइस ये देखिए सुंदर कितना लग रहा है। तो चलिए अब हम इसको पूरे 40 मिनट तक बेक करेंगे। तो प्लेट प्लेट में अच्छे से ढक दूंगी और इसको पूरे 40 मिनट तक बिल्कुल भी इसको उघाड़ के नहीं देखना है। तो चलिए इसको 40 मिनट तक अच्छे से बेक होने देते हैं। सो गाइज ये देखिए 40 मिनट पूरे हो चुके हैं हमारे। तो चलिए अब हम प्लेट हटा के देखते हैं। और प्लेट बहुत ज़्यादा गर्म हो रही थी। तो ये देखिए गाइज कलर आप देख सकते हैं कितना प्यारा आया है ना। तो बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में, उतना ही खाने में इतना टेस्टी था ना। तो चलिए अब हम इसको चेक कर लेते हैं बेक हुआ कि नहीं। तो एक मैं चाकू ले लूँगी और इसको दबा के देखेंगे। तो ये देखिए गाइस, तो ये देखिए बिल्कुल साफ निकला है हमारा चाकू। तो इसका मतलब ये है कि हमारा एकदम से परफेक्ट ये बेक हो चुका है, बिल्कुल भी इसमें कच्चापन नहीं है। तो चलिए अब देरी ना करके फटाफट से हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको हम निकाल लेते हैं इस भिगोने में। तो गैस बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा था तो मैं इसको एक कपड़े से अच्छे से निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए गैस हमारा बन के तैयार हो चुका है।
तो अब कलर देखिए कितना सुंदर आया है ना, और जो ये कलर आया है ना ये इनो की वजह से आया। जी हाँ दोस्तों, इनो से इतना परफेक्ट कलर आया है ना और खाने में उतना टेस्टी है। तो चलिए अब इसको हम अच्छे से ठंडा होने देते हैं। सो गाइज़ ये देखिए हमारा केक एकदम से ठंडा हो चुका है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, एक चाकू ले लेंगे और इसके चारों तरफ से अच्छे से हम घुमा देंगे ताकि हमारा जो केक है ना वो एकदम से निकल जाए। तो चलिए मैं पहले इसको अच्छे से घुमा लेती हूँ। तो ये देखिए गाइज़ मैंने अच्छे से घुमा लिया है। अब हम एक प्लेट ले लेंगे। तो ये देखिए गाइज़ मैंने यहाँ एक प्लेट ले लिया। अब इसको हम डिमोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए गाइज़, तो ये देखिए गाइज़ हमारा कितना अच्छा केक बन के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी बना है। तो ये देखिए मैं आपको दबा के भी दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए गाइज़ कितना स्पॉन्जी बनाया है ना, तो बहुत ही अच्छा बनाया हमारा ये suji ka cake बिना किसी मेहनत के और बिना खर्चे के। तो ये देखिए गाइज़ अब हम इसमें क्या करेंगे, ऊपर से हम डाल देंगे इसमें पिस्ता और बादाम। तो वो नीचे की तरफ थे जो हमने डेकोरेट किए थे बनाने से पहले, तो यहाँ पे हम ऊपर से फिर से हम लगा देंगे पिस्ता और बादाम। ये देखिए गाइस, इसे लगाने से गाइस केक सुंदर तो लग रहा था बट हेल्दी भी बहुत बना है। तो आप अपने घर में इस तरीके से अपने बच्चों को बना के खिला सकते हैं, किसी का बर्थडे है तब भी बना के इसको खिला सकते हैं। तो गाइस बहुत ही अच्छा बना है और टेस्ट की तो मैं क्या बात करूं, मुझे तो देख के ही इसमें पानी आ रहा था जीभ पे, ऐसा लग रहा था कब ये एकदम से कटिंग करूं मैं इसकी और कब मैं खाऊं। सच बता रही हूँ गाइस, बहुत ही यमी लग रहा था। तो ये देखिए गाइस हमारा परफेक्ट एकदम से बन के suji ka cake बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुका है। तो मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गाइस कितना अच्छा लग रहा है ना। तो आप भी अपने घर में इस तरीके से बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए मैं अब इसकी कर देती हूँ कटिंग। तो चलिए गाइज अब मैं इसको आपको काट के दिखाती हूँ। तो चलिए मैं एक चाकू ले लूँगी और इसको अच्छे से काट देती हूँ। सो गाइस काटने से आपको पता चल रहा होगा कि जो हमारा केक है ना कितना स्पॉन्जी बना है। तो ये देखिए गाइस बहुत ही स्पॉन्जी बना है। तो पूरा केक मैं आपको काट के दिखा देती हूँ। ये देखिए गाइस आप देख सकते हैं, ये देखिए। तो चलिए मैं अभी एक पीस उठा के आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गाइस कितना अच्छे से अंदर से बेक हो चुका है और ये देखिए कितना अच्छा स्पॉन्जी बना है। मैंने आपको दबा के भी दिखाया है, बहुत ही स्पॉन्जी बनाया है। तो आप भी अपने घर में इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं, अपने बच्चों को बनाकर खिला सकते हैं और बच्चों को खुश कर सकते हैं। बच्चे तो बच्चे, बड़े को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है और इसे खा के आपकी तारीफ़ तो करनी है, सच्ची बता रही हूँ गाइस। तो चलिए अभी मैं फिर से आपको ये देखिए दबाती हूँ। ये देखिए गाइस कितना स्पॉन्जी लग रहा है ना। तो चलिए गाइस आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी आज की, तो चलिए मैं पहले खा के दिखा देती हूँ। तो गाइस बहुत ही टेस्टी यमी, हम्म, मज़ा आ गया सच में गाइस। तो बहुत ही टेस्टी बनाया ये हमारा suji ka cake बिना घी, बिना बटर, बिना मलाई और बिना तेल के। तो देखा ना कितना अच्छा बनाया ना। तो आप भी अपने घर में ट्राई ज़रूर कर सकते हैं।
तो सबको खिला के खिलाना अपने घर में और सब खुश हो जाने। तो गाइज़ आज की हमारी ये केक की रेसिपी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर बनता है। भर भर के लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि हमारे केक की रेसिपी आपको कैसी लगी। तो गाइज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी इसको देख के बना सके, अपने घर में खा के इंजॉय कर सके। और गाइज़ फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच. मिलेंगे आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, new रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.